इस क्वेश्चन में हमें क्या पूछा है, निम्न आंकड़े दिए गए हैं कुछ, उसमें हमें क्या निकालना है, औसत निकालना है। तो हम लोग क्या करेंगे, देखो यहाँ पे जो दिया है ना, औसत कैसे निकालते हैं। औसत को स्टैटिक्स में, सांख्यिकी में एक्स बार से करते हैं डिनोट। अब देखो एक्स आई और एफ आई है, तो इसका हम लोग क्या करेंगे, पहले एक्स आई और एफ आई है ना ये, तो एक्स आई की वैल्यू कितनी है पाँच, एफ आई की है दो। उसके बाद में देखो एक्स आई की वैल्यू है पंद्रह, एफ आई की है चार, और यहाँ पे पच्चीस है, कितनी है पच्चीस। फिर उसके बाद में एफ आई की है सात, और यहाँ पे पैंतीस, और उसके बाद में एफ आई की वैल्यू है चार, और यहाँ पे देखो एक्स आई की वैल्यू है पैंतालीस और इसकी वैल्यू है तीन। हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों का करेंगे मल्टीप्लाई, क्या एक्स आई एफ आई। जब हम लोग एक्स आई एफ आई करेंगे ना तो कितना आएगा, पाँच और दो कितना होता है, पाँच और दो होता है कितना, दस होता है। पाँच और दो का मल्टीप्लाई करेंगे ना तो कितना आएगा निकल के, दस आएगा। पंद्रह चौकास कितना होता है, साठ होता है। उसके बाद में पच्चीस सत्ता कितना होता है, देखो पच्चीस छक्का होता है डेढ़ सौ और पच्चीस सत्ता होता है एक सौ पचहत्तर, कितना होता है एक सौ पचहत्तर। उसके बाद में पैंतीस चौका पैंतीस दूनी सत्तर, सत्तर दूनी होता है एक सौ चालीस, कितना होता है एक सौ चालीस। उसके बाद में पैंतालीस दूनी नब्बे, पैंतालीस टिया होता है एक सौ पैंतीस, कितना होता है एक सौ पैंतीस। जब हम लोग इसका हम लोगों ने चार्ट बना लिया तो इनको हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो ऐड के लिए sigma F I X I, sigma X I और एफ आई कितना आएगा, जब हम इसको ऐड करेंगे ना तो देखो पाँच पाँच होता है दस, दस की कितनी आई जीरो, हासिल किया कैरी आ गई वन, हासिल एक, एक और एक दो, छः और दो आठ, आठ और सात पंद्रह, पंद्रह और चार होता है कितना, पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस और तीन कितना होता है, उन्नीस और तीन होता है बाईस, बाईस की आ गई दो और हासिल की कैरी आ गई दो, कैरी कितनी आ गई दो। अब दो के बाद में देखो एक एरा दो एक तीन चार पाँच, तो कितना आएगा पाँच सौ बीस आएगा, कितना आएगा पाँच सौ बीस। इसको ऐड करने के बाद में कितना आ गया पाँच सौ बीस आ गया, पाँच सौ बीस। अब हम लोग क्या करेंगे, औसत का फॉर्मूला क्या होता है सांख्यिकी में, देखो एक्स आई और एफ आई था ना, इसका क्या होता है मल्टीप्लाई, देखो sigma X I F I upon अपॉन में होता है सिग्मा एफ आई। और सिग्मा एफ आई कितना होगा, देखो जब हम सिग्मा एफ आई निकालेंगे ना ऐड पूरे का, चार और दो छः, सात और छः तेरह, तेरह और चार सत्रह, सत्रह और तीन कितना होता है बीस होता है, कितना होता है बीस। अब हम लोग इसमें कर दो वैल्यू पुट, क्या करेंगे वैल्यू पुट कर देंगे। तो sigma X I F I की वैल्यू कितनी है पाँच सौ बीस अपॉन में बीस, तो जीरो से जीरो हो गई कैंसिल। तो जब बावन में दो का भाग देंगे तो कितना निकल के आएगा छब्बीस निकल के आएगा, कितना आएगा छब्बीस। इस हिसाब से इसका आंसर हो जाएगा डी, द द हो जाएगा डी ऑप्शन, कितना होगा छब्बीस। अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में आप लोगों से क्या पूछा है, चार के पहले क्या पूछे हमें, चार के पहले पांच दो अंकों वाले गुणांकों का क्या निकालना है, माध्य निकालना है। तो हम लोग माध्य कैसे निकालेंगे, देखो चार के पहले पांच गुणक कौन कौन से होते हैं, चार का पहाड़ा देख लो पहले, दो अंकों वाले क्या पूछ रहा है, दो अंकों वाले पूछ रहा है। चार के पहले पाँच, चार के पहले पाँच दो अंकों वाले, देखो दो अंकों वाले, देखो चार एकम चार, चार दूनी आठ और चार तिया बारह, तो इसमें दो अंक वाले चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, चार और आठ को शामिल नहीं करेंगे क्योंकि यह एक अंक वाले हैं। बारह के बाद आता है कितना आएगा सोलह, फिर आता है बीस, बीस के बाद में आता है चौबीस, चौबीस के बाद में कितना आता है, चौबीस के बाद में आता है अट्ठाईस, चौबीस के बाद में कितना आता है अट्ठाईस। अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, हम लोग चार और आठ को क्या नहीं करेंगे, शामिल नहीं करेंगे क्योंकि चार और आठ एक अंक वाले हैं। अब हमें इसका क्या निकालना है, माध्य निकालना है, माध्य। तो माध्य कैसे निकालेंगे, देखो माध्य का जितनी ये संख्या है ना इनका ऐड करके देखो बारह प्लस के सोलह प्लस के बीस प्लस के चौबीस और प्लस के होगा क्या अट्ठाईस। यह कितनी संख्याएं हैं देखो, एक दो तीन चार पाँच, पाँच संख्याएं हैं, तो पाँच से हम लोग क्या दे देंगे डिवाइड। अब देखो बारह सोलह को जब हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा, बारह सोलह होता है अट्ठाईस, अट्ठाईस और बीस होता है अड़तालीस, अड़तालीस और चौबीस होता है बहत्तर। जब बहत्तर में अट्ठाईस को जोड़ेंगे तो कितना आता है सौ आता है, सौ अपॉन में पाँच। जब सौ का सौ में भाग देंगे पाँच, पाँच का तो आएगा बीस, कितना आएगा बीस। इस इस हिसाब से इसका आंसर हो गया ऑप्शन सी। क्या हो गया, ऑप्शन सी हो गया। अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में क्या पूछा है, इस क्वेश्चन में हमें कुछ आंकड़े दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? कुछ आंकड़े। तो यहाँ पे हमें क्या निकालना है, निम्नलिखित डेटा के लिए समांतर माध्य कैलकुलेट करना है, माध्य निकालना है। जब हमें इसका क्या निकालना है, माध्य, तो हम लोग क्या करेंगे, इसका वही फॉर्मूला होता है। मान लो इसको मान लो आप एक्स, क्या मान लो एक्स, इसको मान लो एफ, एक्स एफ मान लिया। अब यहाँ पे हम लोग क्या निकाल लेंगे, नया एफ और एक्स निकाल लेंगे, दोनों का मल्टीप्लाई करके। तो कितना आएगा, तीस का एक में मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा तीस, पैंतीस का दो में करेंगे मल्टीप्लाई तो कितना आएगा, सत्तर आएगा। क्या आएगा, सत्तर। बीस का तीन में मल्टीप्लाई करेंगे तो साठ आएगा, दस का चार में करेंगे तो आएगा चालीस, पाँच का पाँच में करेंगे तो आएगा पच्चीस। कितना आ गया, पच्चीस। अब हम लोग यहाँ पे क्या निकालेंगे, फाइनल सिग्मा एफ एक्स निकालेंगे। जब सिग्मा एफ एक्स निकालेंगे ना, तो इन सब जो वैल्यू हम लोगों ने कैलकुलेट की है ना, इनको कर देंगे ऐड। क्या कर देंगे, ऐड। तो जब हम इनको जोड़ेंगे तो तीस प्लस के सत्तर सौ होता है, सौ और साठ होता है एक सौ साठ, एक सौ साठ और चालीस कितना होता है, दो सौ होता है। दो सौ में पच्चीस को जब जोड़ेंगे तो कितना होगा, दो सौ पच्चीस आएगा। सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, दो सौ पच्चीस आएगी। कितनी, दो सौ पच्चीस। अब इसमें एक और वैल्यू होती है, कहा सिग्मा एफ होती है। क्या निकालना पड़ता है, सिग्मा एफ। तो सिग्मा एफ के सिग्मा एफ हम लोग कैसे निकालेंगे, सिग्मा एफ निकालने के लिए कलमों की संख्या को हम लोगों ने क्या माना था, एफ माना था। तो वन प्लस के टू और प्लस के थ्री प्लस के फोर, तो देखो एक और दो तीन, तीन तीन छः, छः और चार दस, दस और पाँच पंद्रह आएगा। सिग्मा एफ कितना आएगा, पंद्रह आएगा। सिग्मा एफ आएगा कितना, पंद्रह। अब हम लोग क्या करेंगे, समांतर माध्य होता है ना, समांतर माध्य का जो फॉर्मूला उसको हम क्या कर देंगे, अप्लाई कर देंगे। देखो तो समांतर माध्य क्या होता है, समांतर माध्य होता है सिग्मा एफ एक्स अपॉन में होता है sigma F. Sigma F X की वैल्यू है 225, कितनी है 225। अब सिग्मा एफ की वैल्यू है 15। जब 15 से 225 का भाग देंगे ना, 15 से 15 से देंगे 225 में, तो यहाँ से आएगा 15। कितना आएगा 15, 15 से 15 बार हो जाएगा कैंसिल, तो आएगा हम लोगों का 15 आंसर। तो ऑप्शन बी है, क्या है ऑप्शन बी। अब देखो, अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में क्या पूछा है, इस क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा है कि 10 विद्यार्थी दिए हैं। क्या दिए हैं, 10 विद्यार्थी। 10 विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त अंक नीचे दिए गए, उनका हमें क्या निकालना है, माध्य निकालना है। तो माध्य कैसे निकालते हैं, समांतर माध्य या माध्य। देखो माध्य निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, जितने अंक दिए हैं ना उन सबको जोड़ लो और जितने हैं उसके क्या कर, देखो विद्यार्थियों के विद्यार्थियों के अंकों का क्या करेंगे, योग करेंगे, अंकों का योग करेंगे। और ये कितने विद्यार्थी हैं, विद्यार्थियों की संख्या से हम लोग क्या देंगे, भाग देंगे, विद्यार्थियों की संख्या से, काय से, विद्यार्थियों की संख्या से, स्टूडेंट्स की संख्या से हम लोग क्या देंगे, भाग देंगे। जब इसको आगे करेंगे सॉल्व तो देखो आप विद्यार्थियों के अंक कितने हैं, पैंतीस, पैंतीस प्लस के सड़सठ, पैंतीस सड़सठ प्लस के तीस, उसके बाद में प्लस के बावन, बावन प्लस के सत्तावन, सत्तावन के बाद में फोर्टी नाइन उनचास, उनचास के बाद में है कितना छियासठ, छियासठ के बाद में कितना है सेवेंटी सिक्स, कितना है सेवेंटी सिक्स, और उसके बाद में क्या बचा ट्वेंटी टू, उसके बाद में क्या बचा थर्टी सिक्स। इस प्रकार से टोटल विद्यार्थी कितने हैं, देखो दस विद्यार्थी हैं, क्वेश्चन में दिया है कितने विद्यार्थी हैं, दस विद्यार्थी हैं, कितने विद्यार्थी हैं दस, क्योंकि क्वेश्चन में आपको दिया है दस विद्यार्थी हैं, दस से दे दो भाग। जब हम इनको जोड़ेंगे ना तो कितने आएंगे, ये देखो जब हम इनको जोड़ेंगे ना तो यह आएंगे, कितने आएंगे टोटल चार सौ नब्बे आएंगे। तो चार सौ नब्बे में दस का भाग देंगे ना तो कितना आएगा, माध्य आएगा कितना, उनचास आएगा, उनचास आएगा माध्य। इस हिसाब से इसका ऑप्शन बी हो जाएगा। कौन सा होगा, ऑप्शन बी। अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में आप लोगों से क्या पूछा है, इस क्वेश्चन में पूछा है कि चौदह के सभी गुणनखंडों का माध्य है। चौदह के क्या है, सभी गुणनखंड। तो चौदह के गुणनखंड कौन कौन से होते हैं, चौदह के गुणनखंड होते हैं, देखो चौदह के गुणनखंड कौन कौन से होते हैं, चौदह के गुणनखंड होते हैं, देखो एक का भाग चौदह में जाता है, एक के बाद में देखो दो का चला जाता है, तीन का नहीं जाता, तिचौक बारह ते पाँच पंद्रह, फिर उसके बाद में चार का, चार का भाग नहीं जाता चौदह में, चार तीन बारह चौचौक सोलह, पाँच का नहीं जाता, छः का नहीं जाता चौदह में। अब आएगा इसके बाद में सात, सात दूनी चौदह, फिर आठ का नहीं जाएगा, आठ दूनी सोलह, ना ही नौ का जाएगा, ना ही दस ग्यारह बारह, फिर इसके बाद में जाएगा चौदह का, कितने का जाएगा, चौदह का। अब यहाँ पे हमें निकालना है क्या, माध्य। जब इसका माध्य कैलकुलेट करेंगे ना तो माध्य कैसे कैलकुलेट करते हैं, माध्य करते हैं कैलकुलेट कि इसके जितने गुणनखंड है ना उनका कर लो क्या सम, वन प्लस के टू प्लस के सेवन और प्लस के तेरह। अब हम लोग क्या करेंगे, चौदह के गुणनखंड कितने थे, चार थे, एक दो और सात और तेरह, तो कितने हो गए, एक दो तीन चार हो गए, टोटल कितने हो गए चार। तो इसकी संख्या से दे देंगे भाग। अब हम लोग क्या करेंगे, इनका ऐड करेंगे, सात और तीन दस, दस और तेरह कितने, देखो तेरह और सात होता है कितना, तेरह और सात होता है बीस, कितना होता है बीस। अब इसके बाद में देखो आप दो एक तीन और यह कितना है, यह चौदह है, कितना है चौदह, क्योंकि चौदह का ही तो जाएगा भाग, यह मैंने गलत कर दिया था, यह कितना है चौदह है। देखो अब आप यह कितना था चौदह है, कितना है चौदह, चौदह का ही तो जाएगा भाग, उसमें काय का जाएगा चौदह का। देखो सात और तीन दस, दस और चौदह कितने होते हैं चौबीस होते हैं, चौबीस में जब चार से भाग देंगे ना तो कितना होगा सिक्स होगा, कितना होगा सिक्स। तो इस हिसाब से इसका आंसर हो जाएगा बी, क्या हो जाएगा बी हो जाएगा, क्योंकि चौदह के गुणनखंड एक दो सात और चौदह होते हैं, एक दो सात और चौदह होते हैं, तो एक दो सात चौदह को जब इनका वो जोड़ेंगे ना तो कितना आएगा चौबीस, चौबीस में चार का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा छः आ जाएगा। अब इसके बाद में हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में क्या पूछा है, पांच संख्याओं का क्या दिया है, माध्य दिया है, पांच संख्याओं का माध्य। तो जब पांच संख्याओं का माध्य दिया है ना तो इसको कैसे निकालें, देखो पांच संख्याओं का क्या दिया है, पांच संख्याओं का दिया है माध्य दिया है। जब पांच संख्याओं का माध्य कितना दिया है, जब पांच संख्याओं का माध्य चौदह, जब पांच संख्याओं का माध्य कितना है चौदह, तो टोटल पांच संख्याओं पांच संख्याओं का माध्य चौदह दिया है, क्वेश्चन में दिया है, तो पाँच इंटू चौदह, इससे क्या है टोटल निकल जाएगा, कितना आएगा सत्तर। पांचों संख्याओं का माध्य आ गया पांचों। अब इसमें क्वेश्चन में दिया है एक संख्या को निकाल देने पर क्या होता है, एक संख्या को निकाल देने पर होता है, देखो एक संख्या को निकाल देने पर शेष संख्या, एक संख्या जब कम हो जाएगी पाँच में से, तो चार संख्याओं का माध्य कितना आएगा, चार संख्याओं का माध्य दिया है चौदह पॉइंट पाँच, तो इनका टोटल कितना हो जाएगा, पांच संख्याओं का टोटल, देखो चौदह पॉइंट पाँच इंटू चार, जब चार का मल्टीप्लाई करेंगे चौदह पॉइंट पाँच में तो कितना निकल के आया, चौदह चौका छप्पन, छप्पन और दो होता है अट्ठावन, क्या होता है छप्पन और दो अट्ठावन। तो हमें क्या निकालना है, निकाली गई संख्या निकालनी है। यह हो गया टोटल पाँच का माध्य, क्या हो गया टोटल पाँच का माध्य हो गया।
और यह होगा टोटल चार का माध्य हो गया, टोटल चार का माध्य, चार संख्याओं का माध्य हो गया। तो हम लोग एक संख्या का माध्य कैसे निकालेंगे, जब हम लोग सत्तर में से अट्ठावन को माइनस करेंगे ना, तो एक संख्या का आ जाएगा माध्य। कितना आएगा, सत्तर में से जब अट्ठावन माइनस करेंगे तो आएगा बारह। कितना आएगा, बारह आएगा। इस हिसाब से इसका आंसर होगा कितना, सी होगा, ऑप्शन सी, सी होगा। अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में क्या पूछा है, इस क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा है कि एक सामूहिक बारंबारता विवरण में समान कक्षा आकार का उपयोग करते हुए डेटा को क्या लिखना है, डेटा को प्रस्तुत किया है। सातवीं कक्षा, तीसवीं, पैंतीसवीं जहाँ सम्मिलित नहीं है, दूसरी कक्षा अंतराल की निम्न सीमा है। ऑप्शन दिए हैं पंद्रह, दस और बीस और पाँच। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, देखो कक्षा है ना, कक्षा, कक्षा और एक और कौन सी होगी बारंबारता, एक और होगी क्या बारंबारता, एक होगी बारंबारता। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, आंकड़ों को सजाना है। देखो आंकड़े कौन कौन से हैं, कक्षा कौन सी है, पहली कक्षा, फिर उसके बाद में होगी दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी और सातवीं, सात कक्षाएं हो गई। अब इसका हमें क्या करना है, बारंबारता कितनी है, पैंतीस तक है, तीस से पैंतीस तक, कहाँ तक है, तीस से पैंतीस तक है। तो इसको हमें इक्वल पार्ट में क्या करना है, डिवाइड करना है, जहाँ पैंतीस सम्मिलित नहीं है। तो देखो कैसे करेंगे, जीरो से पाँच, पाँच से दस, उसके बाद में दस से पंद्रह होगी, क्या होगी, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस, फिर होगी पच्चीस से तीस होगी, क्या होगी, पच्चीस से तीस। अब क्वेश्चन में आप लोगों से क्या पूछा है, क्वेश्चन में पूछ रहा है देखो स, आ, समान कक्षा का उपयोग करते हुए डेटा को प्रस्तुत किया जाता है, तो दूसरी कक्षा का, दूसरी कक्षा अंतराल की निम्न सीमा क्या है। दूसरी कक्षा है ना, देखो ये है दूसरी कक्षा, इसकी हमें निम्न सीमा पूछी है। देखो तो पाँच, देखो इसकी सीमा कौन कौन सी हो गई बारंबारता, कक्षा देखो कक्षा दूसरी की सीमा कौन कौन सी हो गई बारंबारता, पाँच से दस हो गई, क्या हो गई, पाँच से दस। तो अब हमें इसमें क्या करना है, जब पाँच से दस हो गई ना, तो इसमें हमें देखो क्या निकालना है, इसमें कक्षा अंतराल की निम्न सीमा पूछी है, क्या निम्न सीमा, तो यहाँ पे देखो पाँच हो गई कितनी निम्न सीमा, और दस हो गई कितनी उच्च सीमा। तो क्वेश्चन में पूछा है क्या निम्न सीमा, तो निम्न हो गई पाँच, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी होगा, क्या होगा, पाँच होगा। और अधिकतम कितनी उच्च होगी, दस, तो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा, कितना होगा, डी।
अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में क्या पूछा है देखो, पचास लोगों के भार का बारंबारता बटन निम्न है। देखो अब यहाँ पे हमें क्या निकालना है, वर्ग की ऊपरी सीमा क्या है जो उच्च आवृत्ति वाले वर्ग अंतराल से पहले है, उच्च आवृत्ति वाले वर्ग अंतराल से पहले है। तो यहाँ पे देख लो आवृत्ति कौन सी होती है, एफ। यहाँ पे लोगों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं। तो यहाँ पे देखो आवृत्ति है ना, तो आवृत्ति में हमें क्या करना है, यह क्या है वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि इसमें उच्च आवृत्ति है ना, उच्च आवृत्ति वाले वर्ग अंतराल से पहले देखो उच्च आवृत्ति कितनी है पंद्रह, इसको हम लोग क्या कहेंगे उच्च आवृत्ति कहेंगे। क्या बोलेंगे इसको, उच्च आवृत्ति, उच्च आवृत्ति बोल दिया। अब यह क्या कह रहा है, उच्च आवृत्ति वाले वर्ग अंतराल से पहले, इससे जस्ट पहले, क्या इससे जस्ट पहले, देखो पहले, तो इससे पहले कौन सी है, चौदह है। क्या है चौदह, चौदह आवृत्ति है। क्या है चौदह, इससे पहले की कह रहा है ना, तो आवृत्ति हो गई चौदह। तो इसका हमें क्या करना है कि वर्ग की ऊपरी सीमा कैलकुलेट करनी है। इससे पहले क्या हो गई चौदह, तो चौदह इसकी सीमा देखो पैंतालीस और पचास है। तो इसकी हमें कौन सी पता करनी है, इसकी हमें करनी है ऊपरी, कौन सी ऊपरी। तो ऊपरी कैसे पता करेंगे, देखो यह होती है पचास होगी ऊपरी और पैंतालीस होगी निचली। तो इस क्वेश्चन में क्या पूछा है, ऊपरी पूछी है सीमा, तो ऊपरी होगी कितनी पचास। तो इस हिसाब से इसका आंसर कितना होगा, अ होगा। कितना होगा, अ, पचास, ऊपरी सीमा हो गई पचास। अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। ये सभी क्वेश्चन एमपी पुलिस में आए हुए क्वेश्चन है, इसलिए आप सभी मित्र इस वाले टॉपिक को अच्छे से कर लें। ज़्यादातर इन्हीं क्वेश्चनों में से क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में। अब देखो इस क्वेश्चन में क्या पूछा है, एक गायन प्रतियोगिता में 45 प्रतिभागियों को दिए गए अंक दिए गए हैं। देखो ये अंक हैं, उपरोक्त आंकड़े का बहुलक ज्ञात करना है हमें। बहुलक, तो बहुलक कैसे कैलकुलेट करते हैं, बहुलक जब हम लोग कैलकुलेट करते हैं ना, तो बहुलक जो बहुत मात्रा में है, जो इसमें सबसे ज़्यादा बार आएगा ना वही बहुलक होगा। इसकी शॉर्ट ट्रिक है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा बार क्या आ रहा है, कौन सा अंक आ रहा है, देखो हम लोग देखते हैं सबसे, देखो साठ, बावन, बयालीस, चालीस, तैतालीस, चवालीस, छियालीस, छियालीस, देखो बयालीस, तैतालीस, छियालीस और छियालीस, देखो छियालीस है, छियालीस एक बार, फिर उसके बाद में छियालीस दो बार, छियालीस तीन बार, छियालीस आ रहा है। तो छियालीस कितनी बार आया, छियालीस आया इसमें तीन बार।
तीन बार आया, सबसे ज़्यादा बार छियालीस आया, तो इसका बहुलक कितना हो जाएगा? छियालीस हो जाएगा। जो सबसे ज़्यादा बार आएगा ना, ज़्यादा बार, उसको हम लोग क्या कहते हैं? बहुलक कहते हैं। जो ज़्यादा बार आएगी, ज़्यादा बार संख्या आएगी ना, उसी को हम लोग कहते हैं बहुलक। तो इस हिसाब से इसका आंसर कौन सा होगा? इस हिसाब से इसका आंसर होगा कौन सा होगा? छियालीस होगा, छियालीस। और संख्याएं देख लो, और तो नहीं आ रही है इसमें। देखो बावन, बयालीस, चालीस या तैतालीस, चवालीस, देखो पैंतालीस, इकतालीस, चालीस आ रही है ज़्यादा, दो बार आ रही है, चालीस दो ही बार आ रही है, देख लो चालीस कितनी बार आ रही है? दो बार। उसके बाद में अड़तालीस एक ही बार है, इकतालीस, बयालीस कितनी बार आ रही है? दो बार, चवालीस एक ही बार है, बावन एक ही बार, साठ। तो सबसे ज़्यादा चालीस आ रही है। क्या आ रही है? चालीस। तो इस हिसाब से इसका आंसर हो जाएगा कितनी? चालीस ही हो जाएगा। उपरोक्त आंकड़ों का बहुलक होगा चालीस। अब चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। यहाँ पे आप लोगों से इस क्वेश्चन में क्या पूछा है? इस क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा है कि दस दैनिक मजदूरी करने वाले लोगों की सीमा यहाँ पे दी गई है। क्या दी गई है? लोगों की सीमा कितनी दी गई है? दो सौ चालीस, उसके बाद एक सौ अस्सी और दो सौ पचास, एक सौ साठ, दो सौ और दो सौ अस्सी और दो सौ बीस, एक सौ सत्तर, दो सौ दस, दो सौ सत्तर। तो ऑप्शन में से हमें पता लगाना है। क्या पता लगाना है? इनकी सीमा पता लगाना है। क्या सीमा? दस दैनिक मजदूरों की सीमा दी गई है। तो देखो सीमा, सीमा को क्या बोला जाता है? सीमा का दूसरा नाम होता है परिसर, और परिसर को क्या बोलते हैं? रेंज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रेंज। तो यह क्या होती है? अधिकतम वैल्यू, मैक्सिमम वैल्यू, मैक्सिमम होती है अधिकतम। क्या होती है? अधिकतम। अधिकतम मान माइनस के मिनिमम वैल्यू। क्या? Minimum value. तो देखो मिनिमम वैल्यू मान लो क्या होती है? न्यूनतम वैल्यू, अधिकतम वैल्यू माइनस के न्यूनतम मान। तो देख लो यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? आप देखोगे कि यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो ये संख्याएं दी हैं। तो यहाँ पे सबसे देखो दो सौ चालीस, एक सौ अस्सी, ढाई सौ, दो सौ अस्सी, दो सौ बीस, एक सौ सत्तर, दो सौ दस, दो सौ सत्तर। तो सबसे बड़ी संख्या है यहाँ पे कितनी? दो सौ अस्सी। कितनी हो गई? दो सौ अस्सी। अब इस न्यूनतम मान सबसे छोटी संख्या कौन सी है? देखो यहाँ पे एक सौ साठ है, दो सौ चालीस कितनी है? एक सौ साठ के बाद एक सौ सत्तर, दो सौ दस, दो सौ साठ। तो यहाँ पे सबसे छोटी संख्या है एक सौ साठ। कितनी है? एक सौ साठ।
जब हम लोग सबसे छोटी संख्या को माइनस करेंगे ना 280 में से, तो यह कितना आएगा देखो, आ, ये आएगा जब आठ, देखो जीरो की जीरो, आठ में से छः गए तो दो, दो में से एक गए तो एक, एक सौ बीस आएगा। कितना आएगा, रेंज आएगी एक सौ बीस। कितनी आएगी, एक सौ बीस। ऑप्शन हो गया बी। अब इसके बाद में हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो इसमें डायरेक्ट रेंज पूछी है, निम्न डेटा का परिसर है, क्या है परिसर, तो देख लो रेंज क्या होती है, रेंज होती है अधिकतम वैल्यू माइनस के न्यूनतम वैल्यू। अधिकतम मान होता है, अधिकतम मान माइनस के होता है क्या, न्यूनतम मान। तो देखो यहाँ पे अधिकतम मान कितना है, अधिकतम मान सबसे बड़ी संख्या पंचानवे, देखो पैंतालीस पैंतीस बीस पंद्रह, पंद्रह और साठ अस्सी पचहत्तर पंचानवे। तो यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, सबसे बड़ी संख्या है यहाँ पे देखो सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, सबसे बड़ी संख्या है कितनी है, पंचानवे है। कितनी है, पंचानवे। देखो पिचहत्तर के बाद कितना है, पंचानवे आएगी। कितनी, पंचानवे, और बड़ी तो नहीं है। मान लो कभी कभार मिस्टेक हो जाती है जल्दी में, तो आप उसको उस चीज़ पे ध्यान नहीं दें, क्यों कभी कभार हो जाती है, ह्यूमन एरर रहती है, कभी कभार ध्यान नहीं रहता। मान लो क्या देखो यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या कितनी है, पंचानवे। अब देखो यहाँ पे अब सबसे छोटी संख्या कितनी है, सबसे छोटी, सबसे छोटी है यहाँ पे पंद्रह बीस पैंतीस, तो सबसे छोटी है पंद्रह। कितनी है, पंद्रह। तो इस पंचानवे से पंद्रह जाएगा तो कितना आएगा, अस्सी आएगा। कितना आएगा, अस्सी। तो इसकी रेंज हो गई अस्सी। इसलिए आप ध्यान रखें, कभी कभार मान लो जल्दी में गलती हो जाए तो वह वैसे तो होती नहीं है, लेकिन कभी कभार की बात है, किसी क्लास में मान लो जल्दी में हो जाती है, ध्यान नहीं रहता जल्दी के चक्कर में। देखो एक वितरण का माध्य कितना दिया है, बीस दिया है। क्या दिया है, एक वितरण का माध्य दिया है बीस, और उसका मानक विचलन कितना दिया है, चार। तो इसका क्या निकालना है, विचरण गुणांक हमें कैलकुलेट करना है। तो अब क्या करेंगे, देखो विचरण गुणांक का फॉर्मूला क्या होता है, विचरण गुणांक का फॉर्मूला होता है, क्या होता है, विचरण गुणांक इक्वल होता है कितना, विचलन अपॉन में माध्य और इंटू हंड्रेड परसेंट यह होता है। देखो क्वेश्चन में आप देखो कि यहाँ पे विचलन कितना दिया है, मानक विचलन दिया है फोर, कितना फोर, और माध्य कितना दिया है, माध्य दिया है बीस, तो वैल्यू पुट कर दो फोर अपॉन बीस इंटू हंड्रेड। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे ना तो कितना निकलेगा, देखो इसको जब सॉल्व करेंगे तो यह निकलेगा, देख लो आप बीस से हंड्रेड को पाँच बार कैंसिल कर लो, तो पाँच का जब चार में मल्टीप्लाई करेंगे ना तो कितना आएगा, बीस परसेंट आएगा। कितना आएगा, बीस परसेंट, बीस परसेंट आएगा। क्या आएगा, बीस परसेंट। इस हिसाब से इसका आंसर होगा बी। क्या होगा, बीस परसेंट। अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में क्या पूछा है, यदि एक जनसंख्या का मानक विचलन दिया है 4.5, मानक विचलन कितना दिया है 4.5, तो इसका हमें क्या निकालना है, प्रसरण निकालना है। तो देखो आप, तो इसका देखो प्रसरण क्या होता है, प्रसरण, प्रसरण का दूसरा नाम क्या होता है, प्रसार होता है। क्या होता है, प्रसार। और इसका और नाम क्या होता है, विचरण भी बोलते हैं इसको कभी कभार। क्या बोलते हैं, विचरण। प्रसार, प्रसरण में और विचलन में क्या, देखो इसका फॉर्मूला क्या होता है, इन दोनों में रिलेशन होता है। विचलन का, विचलन का क्या होता है, स्क्वायर होता है। क्या होता है, स्क्वायर। तो देखो विचलन का स्क्वायर, यह होता है फॉर्मूला। अब यहाँ पे हमें क्या है, विचलन कितना दिया है, 4.5 दिया है, तो 4.5 का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, 4.5 का स्क्वायर। जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे ना इसका four point four point five into four point five, तो कितना आएगा, यह आएगा देखो बीस, बीस पॉइंट पच्चीस आएगा। कितना आएगा, बीस पॉइंट पच्चीस। इस हिसाब से इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। कौन सा होगा, ए, बीस पॉइंट पच्चीस। अब देखो अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में क्या पूछा है कि तीन छः सात ग्यारह एक्स और पंद्रह उन्नीस बीस पच्चीस अठारह, ये हमें क्या दी हैं, संख्याएं दी हैं ये सभी। तो इनका हमको क्या निकालना है, इनकी हम लोग माध्यिका दी है, इनकी कितनी है, तेरह। तो हम लोग क्या करेंगे, देखो ये संख्या है ना, इनको सबसे पहले हम लोग काय में लिखते हैं, आरोही क्रम में लिखते हैं, बढ़ते क्रम में। तो आरोही क्रम में तो ये पहले से दी हैं, तो इसका हम लोग क्या निकालेंगे, देखो तीन है छः सात, उसके बाद में ग्यारह एक्स है, एक्स के बाद में है पंद्रह, पंद्रह के बाद में है उन्नीस, उन्नीस के बाद में है बीस, बीस के बाद में है पच्चीस, पच्चीस के बाद में है अट्ठाईस। ये सभी संख्याएं हो गई आरोही क्रम में, बढ़ते क्रम में, जो पहले से दी हैं या नहीं दी हो तो हम लोग लिख लेंगे। अब देखो अब यहाँ पे क्या करना है हमें, इसकी क्या है, माध्यिका दी है, तो माध्यिका कैसे निकालते हैं हम लोग, देखो माध्यिका निकालते हैं। इसमें टोटल कितनी संख्याएं हैं, देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस संख्या है टोटल दस। तो हम लोग क्या करेंगे, इसका शॉर्ट लॉजिक, दोनों तरफ से पहले छोड़ दो चार चार, एक दो तीन चार, और इधर से भी पीछे से देखो एक दो तीन चार, चार चार संख्या छोड़ दी। अब इसका हमको क्या है, माध्यिका दी है क्वेश्चन में, माध्यिका कितनी दी है, तेरह। तो देखो जब माध्यिका तेरह है तो एन की वैल्यू कितनी हो गई, दस हो गई। तो माध्यिका जब तेरह है ना तो इसका देखो क्या फॉर्मूला होता है, एक्स प्लस के पंद्रह अपॉन में दो। इसका माध्य निकाल लिया इन दोनों का, क्योंकि दोनों तरफ से टोटल इक्वल मतलब समान संख्याएं छोड़ दी, तो एक्स प्लस पंद्रह बटे दो और इक्वल कितना होता है माध्यिका। माध्यिका कितनी दी है, तेरह। तेरह क्या हो गई माध्यिका, यह क्वेश्चन में दी है। अब इसको हमें क्या निकालना है, इसको करना है हमें सॉल्व आसानी से। अब देखो एक्स प्लस के पंद्रह इक्वल तेरह इंटू दो हो जाएगा, कितना, तेरह इंटू दो। जब इसको हम आगे सॉल्व करेंगे ना तो कितना आएगा, तेरह इंटू दो को सॉल्व करेंगे तो आएगा छब्बीस, कितना आएगा छब्बीस। तो एक्स प्लस के पंद्रह बराबर आ गया छब्बीस। जब हम इसको आगे सॉल्व करेंगे ना तो एक्स बराबर आएगा छब्बीस माइनस के पंद्रह आएगा, कितना आएगा छब्बीस माइनस के पंद्रह। जब छब्बीस में से पंद्रह माइनस के करेंगे ना तो कितना आएगा, ग्यारह आएगा, कितना आएगा ग्यारह। इस हिसाब से इसका हो जाएगा ऑप्शन सी ग्यारह। अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर, देखो इस क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, यहाँ पे हमें क्या है 9.5 और 11.5 की ऊपरी सीमा का पता लगाना है। काय का पता लगाना है, ऊपरी सीमा का। तो देखो ऊपरी सीमा इसमें कौन सी होगी, इसमें यह हो जाएगी ऊपरी सीमा और यह को 9.5 हो जाएगी कौन सी, निचली सीमा। तो क्वेश्चन में हमें क्या पूछा है, ऊपरी सीमा हो गई। क्वेश्चन में हमें पूछा है डायरेक्ट ऊपरी सीमा क्या है, तो कितनी है 11.5 है, कितनी है 11.5, इसको बोला जाता है 11.5। डी आंसर हो जाएगा, कौन सा होगा डी। आज की क्लास यहीं पे ख़त्म होती है मित्रों। अब हम लोग मिलेंगे अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।